प्रैम्स मॉम टीचिंग चैनल में आपका स्वागत है आज मैं टॉपिक में सिंगलर प्यूलर लेकर आएंग। वीडियो शुरू करने से पहले आज मुझे लाइक करें, शेर करें और सस्काइब करना ना भूलें। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। यह मेरी सिंगलर प्यूलर है, cat, cats जिसमें मैंने cat लिखकर S लगाया है। dog, dogs, house, house, S लगाया, watch, watches इसमें CH है हमारा, तो इसलिए हमने ES लगाया है इसमें, last week, glass, glasses, इसमें double ass है, इसलिए हमने ES लगाया है, apple, apples, box, boxes, X है इसमें last में, तो इसलिए हमने ES लगाया है, wish, wishes, इसमें भी ES लगाया है, bench, benches, mango, mango, इसमें O है, इसलिए ES लगाया है, इस तरह से बच्चों को सिंगलर प्यूलर के practice कराएं। add, ES, if word ends with, जो हमारा word रहता है last में, जो letter हमारे आते हैं, उसमें हम ES लगाते हैं, तो वो कौन-कौन से हैं, यह मैं आपको पताती हूँ, जैसे CH है, SS, SH, X, Z, S, O, यह जो भी हमारे letter आते हैं, words के पीछे, उसमें हम क्या लगाते हैं, ES, यह बच्चों को समझाएं। For example के लिए, जैसे CH, CH last में किस में आता है, वोच में, तो हम इसमें watches लिखेंगे, इसमें ES लगाएंगे, SH, brush, brush में ES, SS का हमारा glass है, तो हम इसमें क्या लगाएंगे, ES, glasses, X है यह, तो इसमें बताएं आप, box, जैसे box का है, word, इसमें X लगाएंगे, तो हम इसमें क्या लगा X के साथ, ES, Z है quiz, तो quiz कर दीजिए से, S है, S का word होता, bus, तो हम ने क्या किया, इसको busses कर दिया, तो इसलिए इसको ES लगाएंगे, इसमें, O है, O का word हमारा होता, mango, mango में भी हम ES लगाएंगे, O के साथ, mangoes, तो इस तरीके से बच्चों को यह सब बताएं, जो जिन के पीछे यह सबाते हैं, letters, तो इस तरह से बच्चों को सिखने में आसानी रहेगी, add I, ES, if word ends with, यह वो word है, जिन के पीछे, I, ES हम लगाते हैं, last letter, consonant, जो last letter है, हमारा consonant का, जो आता है, उसमें, हम I, ES लगाते हैं, तो Y को हटागर, हम I, ES लगाएंगे, I, ES, देखे, इसमें consonant हमारा R है, तो R के पार हमारा Y है, तो इसलिए हम इसमें Y को हटागर लगा देंगे, I, ES, तो हमारे driver क्या बन गया, dries, fly, flies, इसमें I, ES लगाएं, lady, ladies, baby, babies, fairy, fairies, story, stories, तो बच्चों को अच्छी तरके से इनको समझाएं, कि जो भी last letter होता है, consonant का, अगर word में आ रहा है, तो उसको Y को हटा कर हम I, ES लगाएंगे, Many nouns add us to show that there is more than one person, things, animals, or place, जो भी हमारे nouns है, उसमें हमारा S लगता है, जैसे person, things, animals, or place, इन सब में हमारा S लगेगा, इस तरह किसे बच्चे को sentence बता है, जैसे, that is a worker, यह मेरा worker है, sentence में worker है, तो मैं इसको कैसे लिखूंगी, those are workers, workers, इसमें S लग गया है, क्योंकि हमारा person है, workers, this is a chick, चिक हमारा animal है, these are chicks, इसमें भी हमने S लगा दिया है, तो इस सरह से बच्चों को प्यूलर बताएं, sentence मना का, जैसे, that is a bus, इसमें S आ रहा है, तो हम S की जगा हम क्या लगाएंगे, इस, तो हमने इसमें S का यूज किया है, those are buses, this is a peach, तो इसमें CH आ रहा है, देखी, तो हम क्या लिखेंगे, these are bitches, इस तरीके से बच्चों को sentence के रूप में singular pillar समझाएं, और इस तरह से words समझाएं, बच्चों को अच्छी तरीके से समझ माएंगा singular pillar, thank you.